आजकल आपका जो पेंच है वो कहीं ना कहीं ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ के साथ फंसा हुआ है, तो ये कंट्रोवर्सी कहाँ से स्टार्ट हुई? अ, लगातार हम भी कई बार देखते हैं वीडियोस में, तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕਦੀ ਉਹ ਈਸਾਈ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਈਸਾਈ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
ਵਾਹਿਗੁਰੂ, अ, मैं नहीं मानता वाहिगुरु कि मानवता का कोई धर्म है, मैं मानता ही नहीं वाहिगुरु उस चीज को। अब वो बोले ये कि मैं ईसाई बनता हूँ, कभी sikh बनता हूँ, कभी मुस्लिम बनता हूँ। वाहिगुरु गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी को उजता पीर के तरह किन्होंने सजाया? भाई नबी खान और भाई गनी खान। क्यों सजाया? महाराज का सेवादार है वाहिगुरु। महाराज ने क्या नहीं उनको ब्लेसिंग दी है। माछीवाड़ा पूरा विराजमान, शेर मोहम्मद, शेर मोहम्मद खान वाहिगुरु कौन है जिन्होंने इतना बड़ा वाहिगुरु वर्ड बोला कि छोटे साहबजादों से मेरा दुश्मनी नहीं है, मेरा दुश्मनी गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी से, मैं उनको जंग के मैदान में भिड़ूंगा। ये सब ना, ये सारा इतिहास को ना चेंज नहीं किया जा सकता। ये इतिहास आज मेरा और ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ का कंट्रोवर्सी किस चीज से शुरू हुआ वाहिगुरु? जीसस के बारे में उन्होंने गलत स्टेटमेंट दिया करके लिए, नहीं तो मेरे लिए तो मेरा वीर ही है यार, वो इतना चढ़दी कला वो सेवा कर रहा है, खंडे बाटा अमृत छका रहा है वाहिगुरु, फौज तैयार करा रहा है महाराज का। मेरे लिए बहुत, मेरे लिए तो बहुत स्पेशल चीज है वो। लेकिन एक चीज ना वाहिगुरु, चार नूर महाराज के, बाबा अजीत सिंह जी, बाबा जुझार सिंह जी, बाबा जोरावर सिंह जी, बाबा फतेह सिंह जी, ये चारों नूर को ना एक नीच सोच ने खत्म किया था, उसका नाम है वजीर खान। वो वजीर खान जिसके लिए नमाज पढ़ता है, या वाहिगुरु मोहम्मद पैगंबर या वो अल्लाह खुदा, उनके बारे में तो वाहिगुरु गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने गलत नहीं बोला ना, जबकि वजीर खान ने चारों उनके नूर को खत्म किया, नहीं बोला। कोई भी धर्म में कोई भी भगवान को वाहिगुरु डिसरिस्पेक्ट ना करो वाहिगुरु, वही है। मैं वाहिगुरु वाहिगुरु बोल के प्रचार करता हूँ, दस गुरु का वाहिगुरु प्रचार करता हूँ। मेरे को किसी ने बोला नहीं, मैं खुद दिल से कर रहा हूँ वाहिगुरु, क्योंकि वो मानस ह्यूमैनिटी सिखाता है वाहिगुरु, जो ऑल ओवर इंडिया में कर रहा हूं मैं। तो वाहिगुरु मेरा भी, अब मैं मंदिर, अब मैं गुरुद्वारे में गया बेअदबी के लिए, अगर ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ये बोलता है कि मेरे को किसी ने बोला, अगर ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ये बोलता है कि कोई निहंग सिंह ने मेरे को प्लांट करके मेरे को बोला उधर वीडियो बना, वीर ये तेरा सोच बहुत गलत है वीर, मेरा वैसा कोई नहीं है। मैं वाहिगुरु अगर तमिलनाडु में भी बेअदबी हुआ ना तो ये दो सिंह सवा लाख मेरे साथ रहेंगे और मैं घुसूंगा भी वाहिगुरु। जैसे उस दिन बाबा, बाबा punjabi सिंह था, पंजाब सिंह था मेरे साथ, निहंग सिंह था वाहिगुरु, बाबा कुलविंदर सिंह जी ने भेजा। देखो एक चीज है वाहिगुरु, मेरे लिए ना सवा लाख से एक लड़ाऊ तबे गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज नाम कहा हूं, ये नीला बाणा ना सब एक हो जाओ यार, तभी राज है खालसे दा शुद्धता, प्योरेस्ट राज तब आना है। हम आपस में लड़ेंगे, ये मजहबी sikh है, ये जट है, या ये वो रंगरेटा है, क्यों?
एक खंडा बाटा, एक महाराज ने पांच प्यारों का तो अमृत शका, एक ही है वाहिगुरु। खालस खालसा सोच की तरह वाहिगुरु राज खालसा का तब आना है। बंदा सिंह बहादुर हजूर साहब से इस मिट्टी पंजाब पे राज लाया, बंदा सिंह बहादुर ने लाया। थापड़ी दशमेश पिता गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी ने दिया। और रही बात, मेरा और Amritpal का ट्रैक कोई अलग नहीं है, हमारा ट्रैक एक ही है। हमें धर्म परिवर्तन के खिलाफ हम लड़ रहे हैं, उसका ट्रैक अभी आया, लेकिन मेरा ट्रैक वाहिगुरु मैं दो एफ आई आर पंथ के लिए, एक अजनाला, एक वाहिगुरु जलंधर। डरने लगे वीर, एफ आई आर भी फटता है, एफ आई आर का कॉपी दूंगा वाहिगुरु, मेंशन कर दो। लगते कोई नहीं खड़ा रहता वीर। क्रिश्चियन होके क्रिश्चियन वालों ने मेरे पे एफ आई आर किया, मेरे को चुभा तब जब तूने जीसस के बारे में गलत बोला। कोई भी शहादत के बारे में गलत ना बोला कर, मेरा कोई दुश्मन नहीं है वाहिगुरु।
ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ? ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ?
वाहिगुरु मेरा, मेरे को वाहिगुरु एक, अ, रोड में वाहिगुरु एक सड़क छाप भी मेरे को कॉल कर सकता है और एक पीएम भी कॉल कर सकता है, प्रधानमंत्री वाहिगुरु, चाहे वो बात जे के क्यों ना रहे वाहिगुरु। ये मेरा मोबाइल नंबर सोशल मीडिया में ऐसे ही पड़ा है, ये वीर का नंबर नहीं मिला मेरे को वाहिगुरु। नंबर मिला होता तो मैं उस दिन वो वीडियो भी नहीं बनाता। नंबर नहीं मिला मेरे को, मैं क्या करूं, मेरे को बनाना पड़ा, क्योंकि मेरे फादर के गले में भी, मेरे भी गले में भी इधर टैटू है वाहिगुरु जीसस का, तो मैं वो उनका इंसल्ट मैं सहन नहीं कर पाऊंगा ना वाहिगुरु। देखो एक चीज है, संत बाबा जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरा वाले बोलते ना, शरीर का मरना मौत नहीं, जमीर का मरना मौत है। मेरा जमीर मर जाएगा अगर मैं क्रिश्चियन धर्म में पैदा होकर अगर मैंने जीसस के बारे में बात नहीं किया ना, मेरा जमीर मर गया वाहिगुरु। हाँ, ढाई साल दो साल वाहिगुरु महाराज का भेद भी हुआ कुछ, ये गलत हुआ कुछ, गुरुद्वारे में कुछ हुआ, वहां पर खंडा खड़काऊं तो वाहिगुरु ये दूजे कौम दा मुंडा नहीं, तब तो वाह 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 मेरे धर्म वाहिगुरु। जहां पर मेरे फादर प्रेयर करते गले में रोजरी है उस पिता के, वो जीसस के बारे में टिप्पणी करके लिए मेरे को बुरा लगा, मेरा थोड़ी ना कोई दुश्मन है।
ਮਨ ਆਹਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਸੁਣ ਕੇ?
करके लिए वाहिगुरु मेरे को फील हुआ। मेरे फादर बोलते सबसे अच्छा काम किया तूने आज, क्योंकि गलत कभी सुनना नहीं, गलत कभी देखना नहीं। खालसा का मतलब क्या है? चार साहिबजादे दोनों छोटे नूर वाहिगुरु, बाबा जोरावर सिंह जी, बाबा फतेह सिंह जी शीश नहीं झुकाए, उनको क्या नहीं लालच दिया, लेकिन शीश नहीं झुकाए। तो मेरा भी बोलना मतलब यही है कि वाहिगुरु हम किसी के बारे में गलत क्यों, पास्टर है जो धर्म परिवर्तन कराता है उनके बारे में नाम लेके बोलो। मैं तो बेनती करूंगा वाहिगुरु, जितने पास्टर, पाखंडी पास्टर, कोई भी मेरे को एक वीडियो मिलेगा ना अगर, कि कड़ा प्रसाद के बारे में गलत बोला, बाणी के बारे में गलत बोला, गुरु ग्रंथ साहब जी बारे में गलत बोला या भेद भी किया ना, तो मुझे पता नहीं वाहिगुरु, मुझे कोई रोक नहीं पाएगा, क्योंकि मैं देख नहीं पाता वाहिगुरु। ये खंडा छपता है, महाराज सेवा कराता है मुंबई में, तो वो जात पात धर्म नहीं देखता ना वाहिगुरु, क्योंकि ये मेरे शीश पे, अब वो दिवाली में पैरों में रहेगा, मेरे को नहीं बर्दाश्त होता है। तो ऑल ओवर इंडिया में जितना भी वो छपा, यही दूजे कौम दा बंदा वो महाराज के लिए वो सेवा करता है। महाराज यानी ये देखो ना, सबसे मिरेकल चीज है, दस गुरु चार द्वार, मानस की जात सब एक है पहचान, वो सब इक्वल है। महाराज से लेके बाबे नानक, भाई मर्दाना जी कौन मुस्लिम, भाई बालाजी हिंदू। गुरु ये स्थान का पहला नींव पत्थर रखा साई मियां मीर जी मुस्लिम। बात करते लोग ये गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज, क्या कुछ नहीं है भाई। संगत सिंह जी कौन है जिन्होंने वाहिगुरु इनका चोल, इनका वाहिगुरु ड्रेस, इनका ही कपड़ा, किधर चमकौर साहब की गड़ी में महाराज चुटकी बजा कर निकले, लो हिंद के पीर जा रहे, कोई रोक सके तो रोको। इतनी बड़ी इतिहास से जुड़ा हुआ वाहिगुरु मैं।
ਜਦ ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਲੱਗ ਆਪਣਾ ਲੜਦੇ ਰਹੋਗੇ, ਉਧਰ ਬੋਲਦੇ ਰਹੋਗੇ, ਉਧਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਕਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋਏਗੀ?
मुझे लड़ना नहीं है अब वाहिगुरु, मैंने एक डिसीजन ले लिया, मैं महाराज का सेवा करना है मेरे को। जैसे लंगर का प्रचार जो मैंने किया, मेडिकल का वाहिगुरु, कैंसर हो या चाहे कोई भी बीमारी हो, मेरे को लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। हाँ, और अपनों से तो कभी नहीं करूँ वाहिगुरु, वो तो मेरा अपना ही है, मैं उसे क्यों लड़ूं वाहिगुरु। लेकिन एक चीज, महाराज का अगर भेद भी, महाराज के लिए अगर इतना सा भी कुछ हो तो ये शीश अलग कर दूं, लेकिन वाहिगुरु खंडा खड़काऊंगा जरूर, यही फौजों के साथ, यही रहेगा मंगू मठ मेरे साथ, यही मेरा वीर रहेगा मेरे साथ, घुसूंगा भी वाहिगुरु और खड़काऊंगा भी जो महाराज ने सिखाया।
ਲਾਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਥ੍ਰੈਟਸ ਮਿਲੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਆਮ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਕੋਈ ਥ੍ਰੈਟਸ ਮਿਲੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ?
वीर मैं तो वाहिगुरु अकेला ही ट्रैवल करता हूँ, मस्त शब्द सुनता हूँ, देव शिवा बरमोय शुभ कर मनते कब हो न डरो। तो मेरे को वाहिगुरु धमकी आते वाहिगुरु, दो आज ही वाहिगुरु दो कॉल आए मुंबई से, ये सिंह है वाहिगुरु, ये बोलते कि मुंबई में तू आ, तेरे को हम सौदा लगा देंगे, तेरे को हम कार्ड डालेंगे वाहिगुरु। ये सब बोल के ना, ये सब बोल के अपने आप को ना इतना मत करो तुम, ये सब बोल के मर्द बनो, करके दिखाओ। मैं चाहूंगा वाहिगुरु, मैं तो चाहता ही हूं ये सारे ये संगत, चाहे सिख संगत नाम है ना चैनल का, सिख संगत टीवी में मैं मोबाइल नंबर पेस्ट कर रहा हूँ वाहिगुरु, दे रहा हूँ। ये नंबर से मेरे को धमकियां है, ये नंबर से मेरे को जो धमकियां है, ये सच में सिंह है या खालसा है जो मेरे को मां पे गाली दे? मेरी मां जो इस दुनिया में नहीं है गाली दे रहा है वाहिगुरु। तो मेरे को एक सवाल पूछना है, नाम भी ले रहा हूं, अमरजीत सिंह खालसा मुलुंड, एक देन बता दे पंथ के लिए, एक अमृत चका वीर मेरी मां पे गाली दिया, रिकॉर्डिंग है। एक और हरपिंदर सिंह वीर मेरे घर के इधर ही रहता है, आज बाजे के प्रधानमंत्री बाजे के, के रिकॉर्डिंग में बोलता है विकी को हम इधर देख लेंगे। एक और बार पैदा होना पड़ेगा वीर, कुछ नहीं पंथ के लिए देन क्या एक दिखा, जिंदगी में कभी ये सर पे नहीं डालूंगा, जिंदगी में नहीं। एक या मुंबई के कोई भी संगत को, मुंबई तो क्या आप किसी भी संगत को पूछ लो, नवी मुंबई, मुंबई, एक भी वाहिगुरु अगर इन्होंने सेवा किया रहेगा ना, खाली घर पे बैठ के कमेंट करना, रिकॉर्डिंग करना, शराब पी के, शराब छोड़ा है यही क्रिश्चियन बंदे ने, तो वाहिगुरु मैंने महाराज के लिए महाराज को देख के प्रचार किया, कुछ ऐसे लोगों के लिए मैंने नहीं किया वाहिगुरु, कुछ ऐसे नेगेटिव। हाँ दो अगर नेगेटिव करते ना तो ढाई लाख प्यार भी मिलता है वाहिगुरु, लोग प्यार करते हैं, इसी का ही तो मैं भूखा है और कुछ नहीं। क्या लेके जाना है वाहिगुरु, कुछ नहीं वाहिगुरु।
ਜੀ, ਅੰਤ 'ਚ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਟੀਵੀ ਰਾਹੀਂ ਕੀ ਕੁਝ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
सिख संगत टीवी, सिख संगत यानी संगत में गुरु बसता है वाहिगुरु, गुरु गुरु ही कराता है। हम सब महाराज के सामने कुछ नहीं है वाहिगुरु, महाराज ही कराता है। महाराज ने मुझे आज एक सेवादार बनाया, महाराज ने मुझे लड़ना सिखाया। हाँ ये देखो आज दोनों नीला बाणा वाहिगुरु, नीला घोड़े पे विराजमान दसम महाराज का ये फौज मेरे साथ था, है, आखिरी सांस तक रहेगा, क्योंकि सब कुछ वो महाराज कराते हैं। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।